अस्सलामुलेकुम स्टुटेंट्स अब तक हम रिटर्ण वर्क में कोश्चन 1-4 तक कम्प्लीट कर चुके हैं मैं दुबारा 1-4 कोश्चन आपको एक्स्प्लीन कर देती हूं कि आपको कौन-कौन से कोश्चन करने थे कोश्चन वन जो था वो आपका पेज नमबर 3 के ओपर ह डिस्क्राइब दिस्टैप्स इन प्रॉब्लम सॉल्विंग फॉर्थ स्टैप्स हैं और फिर यह मार्क हुआ हुआ है कि कहां तक आपने करने थे नमबर 1 पॉइंट सेकिंड भी यह मार्क हुआ हुआ है आपके पास सेकिंड जैनरेट अल्टरनेटिव सॉलूशन थर्ड फॉर्थ ठीके यह आपका कोश्चन नमबर 1 था जो पेज नमबर 3 एंड 4 के ओपर था कोश्चन नमबर 2 जो था वह आपका ता डिफाइन एल्गोरिथम जो था पेज नमबर 5 के ओपर ठीके कोश्चन नमबर 3 है what are the advantages of developing algorithm यह भी आपका पेज नमबर 5 के ओपर यह कोश्चन नमबर 4 था डिफाइन फ्लो चार्ट पेज नमबर 8 ठीके 1 तिल 4 कोश्चन हो चुके हैं 1 तिल 4 कोश्चन आंसर्ज आपने अपने जर्णल में लिखने भी हैं रिजिस्टर में और साथ साथ इसे लर्ण भी करने हैं